महान समाजवादी नेता व देश के पूर्व प्रधानमंत्री चंद्रशेखर को भारत रत्न से सम्मानित किया जाना वर्तमान समय की मांग है। इससे पूर्वांचल के 20 करोड़ भोजपुरिया समाज के लोगों की मांग पूरी होगी। ये बातें पूर्व सांसद आनंद मोहन ने गुरुवार को मांझी के बलिया मोड़ पर पत्रकारों से बातचीत के क्रम में कही। इससे पहले मांझी पहुंचने पर फ्रेंड्स ऑफ आनंद से जुड़े सैकड़ों कार्यकर्ता ने आनंद मोहन का बैंड बाजे के साथ फूलमाला पहनाकर भव्य स्वागत किया। उन्होंने कहा कि पांच दशकों तक समाजवादी आंदोलन के ध्वजावाहक रहे पूर्व प्रधानमंत्री को भारत रत्न से सम्मानित किया जाना देश का सम्मान बढ़ाने जैसा है। पत्रकारों के एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि अपनी जान जोखिम में डालकर देश व समाज के निर्माण में अपनी महती भूमिका निभाने वाले देश के पत्रकारों के लिए पत्रकार सुरक्षा कानून उनका हक है। इसे लागू कराने के लिए वो सड़क से संसद तक संघर्ष करेंगे। बिहार में जारी राजनीतिक गहमागहमी एवं उनके बेटे के पाला बदलने के मुद्दे पर उन्होंने कहा कि जो कुछ भी करते हैं वह डंके की चोट पर करते हैं। उन्होंने कहा कि एहसान की कीमत वे सूद समेत चुकाते हैं तथा अपमान का हिसाब भी समय पर लेते हैं। मौके पर गोबरही पंचायत के पूर्व मुखिया देवेंद्र सिंह, उमाशंकर ओझा, उदय नारायण सिंह, सुनील कुमार पांडे, मुकेश सिंह, धीरज सिंह, मयंक और विक्की सिंह समेत कई कार्यकर्ता मौजूद रहे। आनंद मोहन अपने काफिले के साथ बलिया के लिए रवाना हो रहे थे।